सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का music player concept photo editing. तो अगर आपको भी इस तरह का सेम टू सेम फोटो अपना एडिट करना है तो यार वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखते रहना। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको picsart एप्लीकेशन में अपने वो वाले फोटो को ओपन कर लेना है जो आप यहाँ पे एडिट करना चाहते हो, और picsart एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको जाना है टूल्स वाला ऑप्शन पे और यहाँ पे क्रॉप पे क्लिक कर देना। क्रॉप पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे देख सकते हो 16:9 रेशियो मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके वापस से एक बार क्लिक कर देना। तो देख सकते हो ये इस फॉर्म में आ जाएगा। इसे जो है आप यहाँ पे जो भी पार्ट क्रॉप करना चाहते हो उस पार्ट को एडजस्ट कर लेना इस तरह से, और यहाँ से कर देना डन। तो देख सकते हो मेरा फोटो यहाँ पे क्रॉप हो चुका है। नेक्स्ट हम यहाँ पे इफेक्ट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और आपको यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे, लेकिन आपके यहाँ पे जो ब्लर वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो फर्स्ट में ब्लर वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना। और इसका यहाँ पे जो अमाउंट है आप यहाँ पे कितना भी रख सकते हो, मैं यहाँ पे रख लेता हूँ 15% और यहाँ से कर लेता हूँ डन। नेक्स्ट हम यहाँ पे जाएंगे ऐड फोटो वाला ऑप्शन पे, और ऐड फोटो वाला ऑप्शन पे आने के बाद आपके यहाँ पे जो बैकग्राउंड वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जो कलर वाला ऑप्शन देख रहे हो इसके ऊपर क्लिक कर देना, और जो भी कलर आप यहाँ पे सिलेक्ट करना चाहते हो उसे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मेरे फोटो में यहाँ पे जो ब्लू शर्ट है तो मैं यहाँ पे इसे ब्लू को सिलेक्ट कर लेता हूँ, बिल्कुल लाइट, और यहाँ से कर लेता हूँ ऐड। फिर आपको इसे इस तरह से जूम करना है और ओपेसिटी में यहाँ पे रख लेता हूँ 15% और यहाँ से कर लेता हूँ डन। अब यहाँ पे अपने मर्जी से कलर सिलेक्ट करके इसका ओपेसिटी कम करके डन कर देना। फिर आपको फिर से ऐड फोटो पे जाना है और उसी फोटो को वापस से ऐड कर लेना। तो मैंने यहाँ पे उसी फोटो को वापस से ऐड कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे क्रॉप वाला ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पे जो स्क्वायर वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना, और इस तरह से आपको जो भी पार्ट क्रॉप करना है उसे सिलेक्ट कर लेना इस तरह से, और यहाँ से कर लेता हूँ डन। और इसे जो आपको इस तरह से यहाँ पे एडजस्ट करना है, थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ मैं लगभग इतना। और एडजस्ट करने के बाद यहाँ पे कहाँ पे भी टैप कर देना, तो यहाँ पे फिर से ऐड फोटो का ऑप्शन मिल जाएगा। इसके ऊपर क्लिक करके आपको इस वाले इमेज को ऐड कर लेना है, मतलब स्क्रीनशॉट को। और यहाँ पे मैंने जो स्क्रीनशॉट लिया है इसे कैसे लेना है मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। पहले मैं यहाँ पे अपने फोटो का जो एडिटिंग वाला प्रोसेस है इसे कंप्लीट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हम जाएंगे क्रॉप वाला ऑप्शन पे और यहाँ पे जो ये वाला पार्ट है इसे आपको इस तरह से क्रॉप कर लेना है और यहाँ से डन। फिर इस तरह से जूम करके आपको यहाँ पे इसे थोड़ा सा नीचे के साइड एडजस्ट करना है। और यहाँ पे जो फोटो का जो बैकग्राउंड है इसे हमें ब्लैक में कन्वर्ट करना है। तो इसके लिए हमें यहाँ पे जाना है इफेक्ट वाला ऑप्शन पे, और इफेक्ट वाला ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे जो कलर्स वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पे ब्लैक एंड व्हाइट वाला जो इफेक्ट है इसे अप्लाई कर देना। तो देख सकते हो इसके यहाँ पे जो बैकग्राउंड है ब्लैक हो चुका है। और फिर आपको ब्लेंड पे जाके इसे कर देना है स्क्रीन। तो देख सकते हो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है और मैं यहाँ पे थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट कर लेता हूँ। नेक्स्ट हम यहाँ पे अपने फोटो पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे जो शेडो वाला ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और पोजीशन वाला ऑप्शन पे क्लिक करके इसका यहाँ पे जो अमाउंट है आपको 100 100 पे रख देना है दोनों को। और कलर आपका पहले से ब्लैक सिलेक्ट होगा, अगर सिलेक्ट नहीं होगा तो ब्लैक सिलेक्ट कर लेना। और एडजस्ट पे जाने के बाद आपको यहाँ पे दो बार्स मिल जाएंगे। पहला वाला ऑप्शन यहाँ पे जो ब्लर का है और सेकंड वाला ओपेसिटी का। तो ब्लर मैं यहाँ पे रख लेता हूँ 70% पे और ओपेसिटी 40% के आसपास रख लेता हूँ। थोड़ा सा और यहाँ पे ओपेसिटी में इंक्रीज कर लेता हूँ, 50% से रहेगा। और इस तरह से एडजस्ट करने के बाद आपको फिर से ऐड फोटो पे जाना है और इसी स्क्रीनशॉट को वापस से ऐड कर लेना। और इसे ऐड करने के बाद आपको क्रॉप वाला ऑप्शन पे जाके इस वाले पार्ट को क्रॉप कर लेना है और जूम करके अपने फोटो के ऊपर वाले पार्ट पे एडजस्ट कर लेना कुछ इस तरह से। और फोटो को जो है मैं थोड़ा सा और नीचे की तरफ लेकर आया हूँ।
और यहाँ पे जो ऊपर वाला क्रॉप हमने किया था इसके यहाँ पे जो ओपेसिटी रख लेता हूँ मैं 80% पे और यहाँ से कर लेता हूँ डन। तो हमारा फोटो यहाँ पे रेडी हो चुका है। इसके बाद आपको एल आइकन पे क्लिक करके अपने फोटो को गैलरी में सेव कर लेना है। सो I guess मैंने आपको काफी इजी वे में इस तरह का एडिट कैसे करना है सिखा दिया। अभी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने फेवरेट सॉन्ग का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो आपके यहाँ पे जो स्पॉटिफाई वाला जो ऐप है इसे आपको डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से और इसे साइन अप कर लेना। सिंपल यहाँ पे फेसबुक या फिर गूगल से साइन अप हो जाएगा। तो इस ऐप को ओपन करने के बाद आपके यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है और जो भी सर्च करना चाहते हो यहाँ पे सर्च कर सकते हो। मैं जस्ट यहाँ पे हिंदी पॉपुलर सॉन्ग सर्च किया था, इसे मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ और आप यहाँ पे कौन सा भी सॉन्ग को सिलेक्ट कर लो, फिर यहाँ पे टैप कर देना। तो यहाँ पे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसके जस्ट आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और अपने फोटो में इसे यूज़ कर सकते हो। सो I guess आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको फ्यूचर में ऐसे और वीडियोस देखना है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक और एक अच्छे से कमेंट करना बिल्कुल ही मत भूलना। और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक इन the description. तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो पे।